गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम class tenth NCERT chapter number two polynomials यानी कि बहुपद के बारे में पढ़ेंगे। देखिए सबसे पहले बहुपद क्या होता है। देखिए an expression of more than two algebraic terms specially the sum of several terms that contain different powers of the same variable यानी कि हमारे पास an expression of more than two algebraic terms अगर हमारे पास दो एल्जेब्रिक यानी बीजगणितीय टर्म्स हैं और वो आपस में स्पेशली सम या प्लस हो रहे हों या फिर माइनस हो रहे हों और आपस में क्या हों, जुड़े हों तो ऐसा जो है एक्सप्रेशन हमारे पास पॉलिनोमियल कहलाता है, बहुपद कहलाता है। कहने का मतलब है दो या दो से अधिक हमारे पास अगर कोई क्या है, चर हैं या चर हैं, चर और अचर हैं, वो अगर आपस में जुड़े हुए हैं तो उनको हम बहुपद कहते हैं, ठीक है। एग्ज़ाम्पल के लिए मोनोनोमियल यानी कि एक पदी एक पदी बहुपद होते हैं, जैसे जिसमें सिर्फ़ वन टर्म से होता है, एक या आपने नाइन्थ में पढ़ रखा है। बायोनोमियल द्विपद जिनमें दो टर्म्स होते हैं, पॉलिनोमियल बहुपद जिनमें दो या दो से ज़्यादा टर्म्स होते हैं उनको हम बहुपद कहते हैं, पॉलिनोमियल कहते हैं, ठीक है। ऐसी इसके टाइप्स होते हैं पॉलिनो पॉलिनोमियल्स के, बहुपद के। लीनियर पॉलिनोमियल यानी कि रैखिक बहुपद, पॉलिनोमियल ऑफ डिग्री वन, जिस, जिस बहुपद की घात वन होती है उसको क्या कहते हैं, लीनियर पॉलिनोमियल। क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल यानी द्विघाती बहुपद जिसकी पावर दो होती है, और क्यूबिक त्रिघाती पॉलिनोमियल कहेंगे जिनकी घात तीन होती है, ठीक है। इसी प्रकार जीरोज ऑफ अ पॉलिनोमियल, देखो क्या होता है, the zero of the polynomial is defined as any real value of x for which the value of the polynomials become zero. A real number k is a zero of a polynomial p x if p k equal to zero. तो सिंपल सी बात है, अगर आप हमारे पास कोई भी वैल्यू क्वाड्रिक पॉलिनोमियल दिया हो या लीनियर पॉलिनोमियल दिया हो, अगर हम उसमें x की जो पावर होती है, जैसे जितनी पावर होती है, अधिकतम पावर होती है, मैक्सिमम पावर होती है, उसकी जो वैल्यूज़ निकालते हैं वो उसके जीरोज होते हैं, ठीक है। ये आपको समझ में आएगा, हम एक्सरसाइज में देखते हैं। एक्सरसाइज 2.1 देखिए, the the graph of y equal to p x are given, find the number of zeros of p x in each case, ठीक। अब देखिए हमारे पास पहला क्वेश्चन है, ये आपको एक ग्राफ दे रखा है, तो इसमें हमने देखना है कि इसके जीरोज कितने हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमने इस पर ध्यान देना है, इस पर ध्यान दो, y equal to p x दे रखा है, ठीक है। तो देखिए y equal to p x है, तो हमने यहाँ पर जो ये ब्रैकेट में लिखा हुआ है उसको देखना है बस, ठीक है। यानी कि उस यहाँ पर कोऑर्डिनेट को देखना है। ये देखिए x वाला कोऑर्डिनेट है, ठीक है, x coordinate है, y coordinate है, ठीक।
ठीक हो गया। तो हमने एक्स कोऑर्डिनेट को देखना है कि ये एक्स को कितने बार जो है कट कर रहा है ये लाइन, ठीक। देखिए एक्स वाली लाइन ये है तो एक्स और ये है लाइन जो इसे कट करी, तो ये क्या एक्स वाली लाइन को कट कर रही है, ये वाई वाली लाइन को कट कर रही है, इसका मतलब एक्स को कट नहीं कर रही, तो इसको जीरो की संख्या कितनी होगी, वन नहीं होगी, सॉरी यहाँ पे जीरो होगी, ठीक है, ये ये यहाँ पर जीरो होगी। इसी टाइप से इस पर देखिए ये इसमें एक्स को कितने बार डिवाइड कर रहा है, तो एक ही बार कर रहा है, एक ही बार टच कर रहा है यहाँ पर, इसमें जीरो इसकी संख्या वन होगी, ठीक। इससे देखिए एक्स, ये वाला एक्स कितने बार कट कर रहा है, वन टू थ्री, तो इसमें जीरो थ्री होगा। इसमें देखिए वन और टू तो टू होगा, इसमें वन टू थ्री फोर, तो इसमें जीरो की संख्या फोर होगी। और इसमें देखते हैं वन टू थ्री, तो इसमें जीरो की संख्या तीन होगी, ठीक है। तो इसमें मेन यहाँ पर देखना हमने जो ब्रैकेट में है, ये एक्स अगर यहाँ वाई होता तो वाई को चेक करते, एक्स है तो एक्स को चेक करेंगे कि एक्स को कितने बार डिवाइड करता है, तो ठीक है। तो इस प्रकार से हमारे टू पॉइंट वन यहाँ पे एक्सरसाइज खत्म होती है।